अगली दिवाली आप भी अपनी सफलता का जश्न जरूर मनाईगा जैसे बाकी लोग मना रहे हैं तो आपकी भी सफलता जरूर नजर आएगी अगर आपने कुछ चीजों का ध्यान रिया तो आपको भी वो स्वीट सॉस ऑफ सक्सेश जरूर चखने के लिए मिलेगा क्योंकि सफलता की जो मिठास होती है सफलता की जो एक चटनी होती है उसको भी चखने का आपको सवबाग्य जरूर मिलेगा अगर आपने रूट लेवल पे कुछ बदलाव करें स्टार्ड कर दी हैं वो क्या बदलाव हो सकते हैं तो पहला बदलाव है कि आपको कभी भी निराश हता कर द厘 करहें कर दो ल होता है कि आपको इसलिए मुझे मेहननतर अच्छाव सब्सक्राइब करें onst Sie dar करके देख लूँ क्योंकि एक ही डर्र पे अगर आप चल रहे हैं और उसमें कोई भी आप परिवर्तन नहीं ला रहे हैं ना आपकी बोलने के तरीके में ना आपके सोचने के तरीके में कोई बदलाव अगर नहीं आ रहा है तो उससे भी आपका जो ग्रोथ है वो स्टेगनें आपकी कदम चुमेंगी क्योंकि सही डारेक्शन पर अगर आपने काम करना है स्टार्ट कर दिया साथी साथ कुछ ना कुछ इनोवेशन भी अगर आप कर रहे हैं कुछ ना कुछ नई तकनीक भी ला रहे हैं आपके सोच विचार भी बदल रहे हैं तो definite basis पर आपकी सफलता आपको मिलेगी दूसरी चीज है कि आपको कई बार ऐसा लगेगा कि नहीं मैं कुछ भी कर लूँ कुछ भी कर लूँ अगर मैं सोना भी छूरा हूं तो वह मिट्टी में बदल जा रहा है इस तरह की निगेटिव थोट्स आपको बिलकुल भी अपने उपर हावी नहीं नही जीते जीत तो वह मन्स ही आपको जीतना है सबसे पहले तो इस तरह की कोई भी निगेटिविटी अपने उपर हावी नहीं होने देनी है और जो चीज़े आपके मन की हो रही है तो बहुत अच्छी लेकिन अगर मन की नहीं हो रही है तो मेभी उसके अंदर जादा अच्छा ज़रूर मिलेगी लेकिन कहा जाता है न कि ये जो निराशाएं हैं हताशाएं हैं जब वो हमारे उपर हावी होने लगती है तो हमारे अच्छी आई वह भी चीज़े गरबढ हो जाती है तो आपको थोड़ा सा धहरे बना के अरके चलना है कि कुछ चीज़े अगर सम टाइम अगर थोड़ी तेर के लिए अगर खराब भी हो रही है अपको पोशिश करनी है उसको इंप्रूफ करना है धीरे धीरे करके आप जब उसको टाइम दीजेगा तो धीरे धीरे करके वो सही होना है स्टार्ट हो जाएंगी तीसरी चीज़ है कि एकदम पकड़े रहना है उस के वज़े से हमारी निगेटिव सोच के वज़े से कुछ न कुछ बहाने या अलस से हो सकता है मूड नहीं है करने का मन नहीं है इस तरह की कोई भावना मत लेका बस निरंतरता बनी रहनी चाहिए अगर निरंतर हैं आप किसी भी चीज को लेके तो आप देखेगा कि आपका 50% दे रहें तो अच्छी बात है 50% दे रहें तो अच्छी बात है लेकिन हर दिन आपके चेंजेज होते रहेंगे कई बार कुछ चीजे होती है जो इसको आप प्रारिटी के रूप में लेते हैं फॉर एन एक्जामपल कि कोई एमर्जेंसी चीज आ गई वो चीज आपने र हाँ हो सकता है कि हर दिन की सिनेरियो अलग-अलग हो सकती है कई बार आप उसको 10% भी दे सकते हैं कई बार आप उसको 90% भी दे सकते हैं लेकिन अगर जब आप निरंतरता को मेंटेंड करते हैं तो एक नॉर्मल पेस में अगर आप उसको नॉर्मली चलते रहेंगे तो एक बदलाव बहुत जरूरी है आपके एक positive mindset के साथ कि आप जो भी चीज़े हासिल करना चाहते हैं उसको एक positive aspect के साथ उसको ले करके जाएगा तो आपके सफल होने के chances काफी ज़्यादा हाई होते हैं तो इस तरह से दीरे-दीरे करके आप अपने आप में भी improvement लाईए अपने का जल्दी और बहुत ही अच्छा करने वाले हैं तो इस तरह से आप अपने life में changes करिएगा तो आपका life एक दिन जरूर बदलेगा और अगले दीवाली आपको खुशकवरियां जरूर मिलेगी wish you a very happy दीवाली आप सबको happy दीवाली और आपके life में जो भी कमी चल रही है जो इसी skill से आपको पैसे भी मिल सकते हैं और जो आपका जो सबसे पसंदीदा काम है उसी को आपको select रहना है ऐसा नहीं है कि बेमन से कोई काम करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं वो चीज़े आपको बहुत ज़दा बोज बना देगी तो इस दिवाली अपने skill को चूज करिए कि आपके अंदर क्या skill है कुछ भी हो सकती है एक्जांपल के तौर पर आर्ट इन क्राफ्ट आपको बहुत ज़दा पसंद है रंगोली बनाना बहुत पसंद है महंदी लगाना बहुत पसंद है कोई भी एक चीज जिसको आपकर आपने पकड़ लिया और उसक पर फेस्बुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कों न भूलें थैंक्यूस मच फ़र वाचिंग